स्टूडेंट्स, ये वीडियो खासकर 2021 एस्पिरेंट्स के लिए, पर ये 2022 एस्पिरेंट्स के लिए भी एप्लीकेबल है। You have not written mock test, अभी तक आपने मॉक टेस्ट नहीं लिखा, इसका मतलब आपकी NEET की तैयारी चालू नहीं हुई। ये वीडियो का टाइटल है। और मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूं? इसलिए ऐसा बोल रहा हूं, यदि आप 2021 की तैयारी कर रहे हैं, आपको पता है 170 दिन बचे हैं जून एंड तक, ठीक है। आपने यदि मॉक टेस्ट नहीं लिखा तो आपका, आपको अपना करंट लेवल नहीं पता। आप 300 के लेवल पे हैं, 400 के लेवल पे हैं, 500 के लेवल पे हैं, नहीं पता। और यदि आपको करंट लेवल नहीं पता तो आपको नहीं पता कि आपको कहां पे फोकस करना है, वेयर टू फोकस। अब मुद्दे की बात, प्रॉब्लम ये होती है कि डर लगता है। सही बात है, सबको डर लगता है, मुझे भी लगता था जब मैं तैयारी कर रहा था, पर चालू तो करना पड़ेगा कहीं पे मेरे भाई, चालू तो करना पड़ेगा, ठीक है। और मैं आपको ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं, इस वाले मॉक टेस्ट से चालू करते हैं, ठीक है। संडे को मॉक टेस्ट है, आपको पता है, यदि आपने हमारा Test Series लिया हुआ है आपको पता है संडे का मॉक टेस्ट है, ठीक है। आपको यदि सिलेबस वगैरह देखना है क्या है संडे के मॉक टेस्ट में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हालांकि मैं जानता हूं जो लोग हमारे यहाँ ज्वाइन किया हुआ है उनको पता है कि संडे के मॉक टेस्ट का सिलेबस क्या है। यदि आप ट्वेल्थ में हैं, इसमें इलेवेंथ के सिलेबस के चैप्टर्स हैं। यदि आप ट्वेल्थ में हैं, 31 जनवरी को लिख दीजिए, उसमें ट्वेल्थ के चैप्टर्स आएंगे, वो भी आपको दिख जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो टेस्ट का लिंक है, ठीक है। पर मैं आपको सिंसियरली बता रहा हूं, आप अभी मॉक टेस्ट लिखेंगे तो आपको NEET के एग्जाम तक डर खत्म हो जाएगा एग्जाम लिखने का, और ये डर खत्म होना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसी से आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा कि हाँ आप कर सकते हैं। जब तक आप टेस्ट नहीं लिखेंगे, मैं आपको गारंटी से बोल सकता हूं आपकी तैयारी चालू ही नहीं हुई है। तो तैयारी चालू कर दीजिए मॉक टेस्ट पहला लिख के। हम जो यहाँ पे बहुत सारी चीजें कर रहे हैं, मैं आपको कल एक और चीज अनाउंस करूंगा, उसका सिंपल पर्पज यह है कि आपको मॉक टेस्ट के लिए रेडी करें। आप मॉक टेस्ट लिखेंगे संडे को, ठीक है, इस वाले को या 31 जनवरी को यदि आप ट्वेल्थ में हैं। यदि आप 2022 की भी तैयारी करें, अच्छा टाइम है तैयारी स्टार्ट करने का, और मॉक टेस्ट लिखना चालू करिए, ठीक है। मॉक टेस्ट से पहले आप रेडी होते हैं, ठीक है। रेडी होने के दो पार्ट हैं, आप सिलेबस कंप्लीट करते हैं, ठीक है, और आप रिवाइज करते हैं, है ना, और फिर मॉक टेस्ट लिखते हैं। आज फ्राइडे है, कल सैटरडे है, मैंने आपको बार बार बोला है सैटरडे हमारा रिवीजन डे है, है ना। सैटरडे को रिवाइज करिए, पूरे दिन रिवाइज करिए। ऐसे सोचिए कि संडे को आपका NEET का एग्जाम है, और मॉक टेस्ट के बाद आप पोस्टमार्टम करिए, ठीक है। आप बहुत सारी चीजें यहां पे देखेंगे ना, हम लोग जो टेस्ट बना रहे हैं, मेरा स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है फैकल्टी को कि बिल्कुल NCERT बेस्ड होना चाहिए। आप संडे का मॉक टेस्ट देखिएगा, आपको मजा आएगा, बिल्कुल NCERT बेस्ड होगा। पर टेस्ट तो भाई आपको लिखना है, मैं नहीं लिख सकता, हम तो टेस्ट बना के दे सकते हैं। तो मुझे आपसे पहली चीज तो वीडियो के कमेंट में ये प्रॉमिस चाहिए, आप टेस्ट मिस नहीं करेंगे। और ये वाला टेस्ट मिस कर रहे हैं तो प्रॉमिस करिए कि आप इकतीस दिसंबर, 31 जनवरी वाले टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, उसे मिस नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरी चीज, हमने आपको क्या बोला, ये वाली चीज आपने हमारे फुल कोर्स से कर ली है ना, हमारे से करी, किसी और कोर्स से करी, बहुत अच्छी बात है। अब हमने आपको रिवीजन के लिए Short Duration Revision Course भी दे दिया है ना, इसको यूज कर लो। कुछ स्पेसिफिक चीज में प्रॉब्लम हो रही है, जाके उसके वीडियो देख लो, लिमिटेड ड्यूरेशन के वीडियो प्रोवाइड कर दिए, ठीक है, लिमिटेड ड्यूरेशन के वीडियो प्रोवाइड कर दिए हैं। पर आप प्लीज आज पढ़ाई रोक दीजिए, यदि मंडे, अ, संडे को टेस्ट लिखना है और संडे के टेस्ट का अभी से रिवीजन करिए। आपको यदि मॉक टेस्ट में अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव होते हुए दिख रहा है, आपको खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और ये बात समझ लीजिए, आपका सबसे बड़ा साथी आपके, आपका खुद के ऊपर विश्वास है। If you have confidence in yourself, आप खींच जाएँगे। और वो कॉन्फिडेंस तब तक नहीं आएगा जब तक आप मॉक टेस्ट नहीं लिखेंगे और मॉक टेस्ट में आपको अपना स्कोर इंप्रूव होता नहीं दिख रहा। और आप लिखना चालू करेंगे, उससे पहले आपने मॉक टेस्ट का सिलेबस खत्म कर लिया, रिवाइज कर लिया और उसके बाद मॉक टेस्ट देने घुसे। मैं वापस बोल रहा हूं, हमारा बहुत ज्यादा फोकस इस बात पे है कि मॉक टेस्ट को रिवाइज करने के लिए आपको जो भी हेल्प चाहिए, हम आपको बुक मार्क्स दे देते हैं, हमने आपको Short Duration Revision Course दे दिया, हमने ये भी मार्क कर दिया कि फ्रॉम NCERT क्वेश्चन कौन से हैं बायो के अंदर, सब टॉपिक वाइज भी दे दिया। तो आप सारी चीजें कर सकते हैं, पर करना मेरे भाई आपको ही है, ठीक है। तो मुझे आपसे वीडियो के कमेंट में प्रॉमिस चाहिए कि आप मॉक टेस्ट लिखेंगे, इस संडे का लिखेंगे, और यदि आप ट्वेल्थ में हैं तो 31 जनवरी का लिख दीजिए। 2022 की तैयारी कर रहे हैं, आपके ये वाले चैप्टर अभी चल रहे हैं स्कूल के अंदर, आप जो भी कोचिंग में पढ़ रहे होंगे ये वाले चैप्टर चल रहे होंगे, मॉक टेस्ट लिखिए। नहीं लिख रहे, एक डेट कमिट कर दीजिए वीडियो के कमेंट पे। पर गाइस मॉक टेस्ट लिखना चालू करिए। आप मॉक टेस्ट नहीं लिख रहे तो आप टाइम पास कर रहे हैं, ठीक है। नीट में कैसे लाएँ 650 नंबर, ये रहा रास्ता, ठीक है। नीट में क्यों लाए 650 नंबर, ये आप सब लोग को पता है। और 650 नंबर का रास्ता एक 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 मॉक टेस्ट करके, अ, चालू होता है। तो पहली स्टेप लेते हैं और मॉक टेस्ट की डेट कमिट करते हैं खुद को और उसकी तैयारी करना चालू करते हैं अच्छी तरह। वीडियो के कमेंट में मुझे मॉक टेस्ट की डेट आप कमिट करिए बच्चों, ठीक है बच्चों।